प्राकृतिक चिकित्सा दिवस के अवसर पर एडवांस आयुष वेलनेस सेंटर द्वारा दो दिवसीय मिट्टी चिकित्सा शिविर का आयोजन किया गया था। रविवार को इस शिविर का समापन हुआ, जिसमें बड़ी संख्या में लोगों ने प्राकृतिक चिकित्सा का लाभ लिया। शुभारंभ अवसर पर जहाँ इंदौर के सांसद शंकर लालवानी शिविर में शामिल हुए थे, तो वहीं समापन अवसर पर संभागायुक्त माल सिंह भैड़िया इस शिविर में पहुँचे। शरीर को चमकता दमकता और सॉफ्ट रखने के लिए पुराने समय में मिट्टी का उपयोग किया जाता था। मिट्टी का लेप लगाकर धूप में बैठने से त्वचा निखर जाती है, लेकिन आधुनिक होती जीवन शैली के चलते हम ऋषि मुनियों द्वारा अपनाई जाने वाली इन पद्धतियों को भूल गए हैं। एडवांस आयुष वेलनेस सेंटर द्वारा प्राकृतिक चिकित्सा दिवस के अवसर पर मिट्टी चिकित्सा शिविर का आयोजन किया गया। दो दिवसीय शिविर की शुरुआत शनिवार को हुई थी, जिसमें जिले के सांसद शंकर लालवानी मौजूद रहे थे। पहले दिन बड़ी संख्या में लोगों ने मिट्टी चिकित्सा पद्धति का लाभ लिया। साथ ही Dr AK Dwivedi ने प्राकृतिक चिकित्सा के लाभ के बारे में भी शिविर में आए लोगों को जानकारी दी। डॉक्टर द्विवेदी के अनुसार शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मिट्टी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। पुराने समय में घर मिट्टी के होते थे, लोग जमीन पर बैठकर भोजन करते थे, जिससे उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती थी। उसी को ध्यान में रखते हुए हम मिट्टी चिकित्सा शिविर आयोजित करते हैं ताकि लोग प्रकृति के और करीब आए।
हमने प्राकृतिक चिकित्सा दिवस पर दो दिवसीय निःशुल्क मिट्टी चिकित्सा शिविर आयोजित किया था, जिसमें काफ़ी संख्या में महिलाओं ने और पुरुषों भाइयों ने भाग लिया। मिट्टी चिकित्सा शिविर से ये लोगों को जो लाभ मिला है उसके बारे में मैं उनसे बात कर रहा था, तो उन्होंने मुझे बताया कि अगर हम मिट्टी स्नान करते हैं, जो हमने विशेष प्रकार की मिट्टी बनाई थी जिसमें छः फीट नीचे ज़मीन से निकाली हुई मिट्टी थी और उसमें पांच तरह की अन्य मिट्टी थी, घी था, कपूर था, केसर था, हल्दी था, दही था, तो उसको लगाने के बाद जो लोगों को सुगंध आई शरीर में और जो उनको मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ी, जिनकी ड्राई स्किन होती है उनको लगा कि हमारी स्किन तो बहुत सॉफ्ट हो गई। तो सॉफ्ट स्किन के लिए आप मिट्टी चिकित्सा अपना सकते हैं। इसके अलावा जो शरीर में थकावट आती है, जिनको ब्लड शुगर रहता है वो जल्दी थकान महसूस करते हैं, खूब सारा खाने के बाद भी शरीर में कमजोरी रहती है या नसों की दुर्बलता हो जाती है, उनके लिए भी मिट्टी चिकित्सा काफ़ी लाभदायक होती है।
और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इम्यूनिटी के लिए। इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए मिट्टी बहुत लाभदायक होती है। आप देखेंगे तो हमारे पूर्वजों को देखें या फिर हमारे ऋषि मुनियों को देखें, वो लोग धूप में बैठते थे, मिट्टी में नीचे बैठते थे। तो मिट्टी और धूप ये दोनों मिलकर के हमारे शरीर की इम्यूनिटी, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बेहतर करती है।
शिविर के समापन अवसर पर संभाग आयुक्त माल सिंह भायड़िया पहुँचे। उन्होंने शिविर में मिट्टी चिकित्सा पद्धति का लाभ ले रहे लोगों से चर्चा भी की। संभाग आयुक्त के अनुसार हम प्रकृति के जितने नज़दीक होंगे, उतने ही स्वस्थ होंगे।
तो ये कहना चाहेंगे जो नेचुरोपैथी है और प्राकृतिक चिकित्सा जिसको कहा जाता है, इसका लाभ लेना चाहिए और नेचुरल है, कोई हानि नहीं है। जो अन्य दवाइयों से, जो मेडिसिन से जो उपचार होता है, उसमें काफ़ी साइड इफ़ेक्ट होते हैं और इससे ज़्यादा फ़ायदा है और इसको और बढ़ावा देना चाहिए।
डॉक्टर साहब समय समय पर इस तरह के शिविर और नए नए करते हैं।
आज जो ये शिविर आयोजित हैं 18 और 19 आज समापन है। बहुत अच्छा आयोजन है इसके लिए मैं डॉक्टर साहब को भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ और बधाइयाँ देता हूँ।
प्राकृतिक चिकित्सा मानसिक रोगियों के लिए गुणकारी है। कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी अस्पताल में मनोचिकित्सक डॉक्टर वैभव चतुर्वेदी के अनुसार मानसिक रोगों में प्राकृतिक चिकित्सा के बेहतर परिणाम सामने आते हैं।
सबसे पहले अगर कोई एंग्जाइटी का मरीज आता है या तो फिर डिप्रेशन का मरीज आता है तो हम लोग सबसे पहले उसकी हिस्ट्री लेते हैं और कई मरीजों का ये मानना रहता है कि हमें ज़्यादा अमाउंट में ज़्यादा ड्यूरेशन तक के लिए मेडिसिन नहीं चाहिए। तो हम उनको अलॉन्ग विथ मेडिसिन हम लोग उसको प्रिस्क्राइब करते हैं कि शिरोधारा मड थेरेपी के थ्रू हम इसको जल्दी से ट्रीट किया जा सकता है। कई बार रिसर्च में भी ये देखा गया है कि अगर हम सिंपल मेडिसिन देते हैं तो रिजल्ट कम मिलते हैं और अगर हम उनको शिरोधारा या तो साइकोथेरेपी के साथ मेडिसिन देते हैं तो इसके रिजल्ट अच्छे मिलते हैं और ये काफ़ी कारगर मेथड है।
एडवांस्ड आयुष वेलनेस सेंटर में शिरोधारा सहित प्राकृतिक चिकित्सा की अन्य पद्धतियों से उपचार किया जाता है। Bureau report, Digiana news, Indore.